दोस्तो एक बात काज आतन की देर है उपरवाले की पास लेकिन अंदेर नहीं है जी हाँ दोस्तो इलाबाद आई कोट ने के इससा जबरदस जज्जमेंट दिया है कली लेटेश्टी इसमें किलियली कर दिया है कि अगर कोई भी साधी सुधा पत्नी किसी भी गेर मर्द के इससे सब्सक्राइब नहीं माना जाएगा डिटेल में बात करेंगे दोस्तु काफी महत्यपुन जज्जमेंट आया है और हर किसी लिए काफी महत्यपुन होने वाला है तो चलिए दोस्तो नो टाइम पास्त नो वक्वास सिदा करते हैं काम की बात मैं हूं हैं सेकेड़ बा बात होती तो अपने प्रेमी के साथ लिव एंड रिलेसेसिव में हेज ये पती और पत्नी की तरह रहने लग जाते हैं इलावाद आई कोड ने किलियली कर दिया है अगर कोई भी पत्नी किसी भी गेर मर्द के साथ साधी सुधा बिना तलाक लिव अगर सम्मद मना रही है तो IPC 494 में की अपरादी मानी जाएगी जिसमें 7 साल की सजा है अगर उसे कोई सरक्षन दे रहा है मतलब उसके साथ कोई रिलेसेसिव में रह रहा है लिवेन में उसको IPC 495 में मतलब 10 साल की सजा का प्रोधान कर दिया गया है यह बिल्कूल 497 हटने के बाद इतने क्रायम बढ़ गे थे एडल्ट्री के और ऐसे जजज्मेंट की सब को बहुँ ज्यादा सक जूरती कि भईया अगर आप साधी सुधा है पत्ती हो चाहे पत्नी हो आप किसी के साथ लिव एंड रिलेशनसीब में नहीं रह सकते जब तक आपकी तलाक नहीं हो जाता है अगर आप रहते हो तो फिर भईया यह 494 और 495 मतलब जो रह रही है पत्नी या पत्ती उसको भी सजा जिसके साथ रह रही है उनको भी सजा दोनों को ही सजा होने वाली है जी हाँ दोश्तू दूसरी बात अगर कोई धर्म परिवतन कराके भी इस तरह की कोई गठना कर रहा है मान लिजे कोई पत्नी हिंदू धर्म किया उसे मुश्लिम धर्म बना के कोई लिवेंड में रह रहा है साधी उसुद्या को तो उस सिच्वेशन में भी आपको 10 साल तक की सजा का प्रवधान कर दिया गया जी हाँ दोश्तू सेकिंड टोपिक एक और इंट्रेस्टिंग बा अगर आप किसी और के साथ रह रहे हो तो भाईया यह पी एक अप्रायात की केटिगरी में किलियर हो चुका है दोस्तु यह जजमेंट इस वजे इंपोर्टेंट है 498 केस में मैक्सिमम लोग मैक्सिमम लेडीजु का जो अफेर होता है वह एडल्ट्रिका ही होता है और 497 2018 म अब यह जरूरी नहीं कि वह पत्नियुपे दिया है यह बास सही है कि यह जजमेंट आया जो पत्नियुपे है लेकिन यह बास सेम है अगर कोई पत्ती भी ऐसी कटना करेगा तो सेम उस पे भी केस लागू जरूर होगा जी हाँ दोस्तु बाई आप साधी सुदा है तो किसी के साथ एडल ट्रीम नहीं जाओगे यह किलियर कट है जब तक आपका तलाक नहीं हो सकता अगर आप कोई धरहम परियोतन कराने की कोशिस भी कर रहे हो तो भी आपको 10 साल तकी सजा का प्रोजन है अगर आप जिसके साथ जा रहे हो उसको भी सजा है क्योंकि सर्रक्षन देन हो तो उस सिचियोशन में उसको भी सजा है उसको दस साल तक ही सजा है जी हां जो लिविएंट रिलेसंसी में रहने जाएगा बिना तलाक लिए उसको 10 साल के सजा का प्रोज़ान है सेकिन बात अगर आप किसी के एक के साथ लिविएंट में रहे हो पहले से ओल्रड़ी आप अनमेरिट कपल हो लेकिन लिवेंड में किसी के साथ रह रहे हो और उसके बाद उस पार्टनर को आप चीट कर रहे हो तो फिर भी आपको वही 10 साल के सजा मतलब आप एक ही गल्लफेंड एक ही बोज़फेंड रख सकते हो किलियर कट बात है सेकेंड ओप्शन आपके पास बिल्कुल लावाद आईकोट ने बंद कर दिया है दोस्तू जी हाँ दोस्तू तो आयोग दोस्ती ये जजज्मेंट काफी इंपोर्टेंट रहे होगा आपके लिए सबी के लिए काफी इंपोर्टेंट है तो चले दोस्तू आज के लिए इतना ही चेहिन वन दे मात्रम दोस्तू